आज आपको बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। जी हाँ, आज कोई आपके कान के पास आएगा और खुशखबरी सुना देगा। जो मैं कह रही हूँ वो कैसे होगा, पूरी जानकारी आपको देने जा रही हूँ। आज आप जानेंगे कैसे होता है किस्मत वाला कान, कौन सा कान आपके लिए खुशखबरी लाएगा, वो कौन से संकेत होंगे जो आपको सफलता की शिखर पर ले जाएंगे। आपका कान सुकून और अपशकुन भी लाता है। कान का तिल बहुत कुछ कहता है, सारी की सारी बात होगी और उस सिग्नेचर की बात करेंगे जो सफल बनाता है। कान की बात जरूर होगी, लेकिन सबसे पहले आज के पहले महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आपके घर पैसा नहीं आता? जो आ रहा होता है वो भी रुक जाता है। तो घर के मेन दरवाजे पर कुमकुम से स्वास्तिक बनाएं और बासमती चावल की ढेरी पर एक सुपारी में कलावा बांध कर रख दें, पैसा आना शुरू हो जाएगा। आपने देखा है हर एक का कान एक जैसा नहीं होता। किसी का कान लंबा होता है, किसी का छोटा, किसी का चौड़ा होता है, किसी का कम विड्थ वाला होता है, किसी का ये पार्ट लंबा होता है, किसी का छोटा होता है। आखिर ये सब की वजह क्या है? समुद्र शास्त्र के हिसाब से कान क्या कहता है वो जानिए। देखिए, जिन लोगों के छोटे कान होते हैं, यानी कि नॉर्मल से देखने में छोटे आकार के अगर कान होते हैं, ऐसे लोग जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हो सकते हैं। ये विश्वास वाले भी होते हैं। साथ ही ये आर्ट में इनकी बहुत रुचि, इंटरेस्ट होता है। कोई इनसे कोई चीज़ मांग ले तो ये उसे मना नहीं करते हैं। अगर किसी के कान बड़े हों तो वो सोचने वाला, मेहनती, प्रैक्टिकल और समय का पाबंद होता है। इन्हें किसी भी काम में लेट लतीफ़ी पसंद नहीं आती और ये सब काम सेट तरीके से करने में विश्वास रखते हैं। चौड़े कान हो, कान की चौड़ाई नॉर्मल से ज़्यादा अधिक हो तो ऐसे लोगों के पास सभी तरीके की सुख सुविधाएं होती हैं। ये अपने जीवन में हर सुख प्राप्त करते हैं। ऐसे लोग कभी-कभी मौके का फायदा भी उठा सकते हैं। नॉर्मल से ज़्यादा छोटे कान, अगर किसी के कान नॉर्मल से बहुत ज़्यादा छोटे हों, ऐसे लोग स्वभाव से थोड़े चंचल हो सकते हैं। ये भगवान पर बहुत विश्वास करते हैं। कभी-कभी ऐसे लोग लालच में पड़ जाते हैं। किसी के साथ धोखा करने से ये लोग हिचकते नहीं हैं। ऐसे लोगों को दूसरों से काम निकलवाना बखूबी आता है। बीच से दबे हुए कान, अगर सेंटर से दबे हुए कान हो, ऐसे हो जिसके कान बीच का हिस्सा ये पार्ट दबा होता है, आमतौर पर वो हिंसक हो जाते हैं। इन्हें बहुत प्यार से डील करना चाहिए। अब आपको आपके कान से जुड़ी कुछ खास जानकारी देती हूँ। कान के कुछ शकुन और अपशकुन होते हैं और कान पर तिल भी होते हैं जो अक्सर बहुत कमाल कर जाते हैं। अगर आपको नहीं पता कोई प्रॉब्लम नहीं है, मैं आपको पूरी इंफॉर्मेशन दे देती हूँ, नोट कीजिए। बाएं कान के सामने तिल होना, बाएं कान के सामने तिल होना, किसी को अगर ऐसे तिल हो तो वो इंसान रहस्यमयी होता है। शादी में थोड़ी देरी आती है।
बाएं कान के पीछे तिल होना, यहाँ तिल होना मतलब सामने ऊपर और बाएं पीछे मतलब पीछे की तरफ, तो ऐसे लोग गलत काम की तरफ आकर्षित होते हैं। इसीलिए इनको जहाँ पर भी तिल है वो अपने फैसलों का बहुत ध्यान रखें। जिनको भी है वो देखिए डिसीजंस गलत ना लें। अगर दाएं कान के फ्रंट पे तिल है, मतलब आप चेहरा देखते हैं सामने सामने तिल दिखता है, तो ऐसे लोगों को क्या होता है, इनको सुंदर जीवन साथी मिलता है और तो और ये इंसान कम उम्र में ही मालामाल बन जाता है। अब अगर दाएं कान के पीछे की तरफ तिल हो, है ना, ये पीछे हो, तो कान से जुड़ी किसी समस्या या परेशानी का सामना इनको करना पड़ता है। तिल के बाद अब आपको कान से जुड़े शकुन और अपशकुन भी बताऊंगी। किसी का अगर बायां कान फड़कता है, कोई नॉर्मल बातचीत कर रहा है और उसको रियलाइज होता है कि उसका बायां कान फड़क रहा है, तो उसे कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है। अगर आपका दायां कान फड़कता है तो इसका मतलब आपकी मुलाकात किसी बड़े कद के इंसान से होने वाली है। अगर कान के पीछे का पिछला हिस्सा, ये एरिया अगर फड़के, तो इंसान को दोस्तों से अपमान मिल सकता है, कोई फ्रेंडशिप में रिफ्ट हो सकती है। बात करते हैं आज के दूसरे महा उपाय की। क्या को आप या फिर आपका कोई खास दिल की बीमारी से परेशान है, दिल की बीमारी से बार बार दिक्कत आ रही है, पंचमुखी रुद्राक्ष को गले में धारण करें। इस बात का ध्यान रखें कि रुद्राक्ष, जो रुद्राक्ष पहनने की लेंथ है वो आपके हार्ट तक पहुंचे, लेकिन हाँ, आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना है। इलाज में केयरलेसनेस बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। साथ में ही उपाय कीजिए। खुशखबरी की बात हो ही रही है तो आपको खुशखबरी मिलेगी कैसे? आपको बता ही देती हूँ कि खुशखबरी आने से पहले संकेत देती है। वो संकेत क्या है, आइए जानते हैं। अगर आपका दायां कंधा या हाथ कई दिनों तक फड़के तो खुशखबरी मिलने वाली है। दिन के समय पहले पहर में कबूतर घर की छत आकर गुटरगू करे तो ये शुभ नौकरी के लिए खुशखबरी माने गए हैं। सपने में सांप दिखाई देते हैं, खास तौर पर काटते हुए, तो डरने की जरूरत नहीं है। ये एक अच्छा शकुन है, ये संकेत है कि आपके घर कोई गुड न्यूज आएगी, आपके घर धन लाभ होगा या नौकरी में प्रमोशन मिल सकता है। रात के समय उल्लू के बोलने की आवाज सुनाई दे तो ये लाभ और उन्नति के लिए अच्छा शकुन माना जाता है। कोई मनोकामना पूरी होने का भी इससे शकुन कहा जाता है। तो हुई ना खुशखबरी। दिन के समय दोपहर में अगर कौवा आपके घर की छत पर आकर बोले तो ये मेहमान नहीं बल्कि प्रमोशन मिलने के संकेत हैं। सुबह सुबह कौवे का बोलना मेहमान के आने की खुशखबरी भी होता है। अगर आपकी नोज फड़कने लगे तो ये संकेत है कि आपकी रिस्पेक्ट और सैलरी में वृद्धि होने वाली है।
अक्सर हम सभी कान को इग्नोर कर देते हैं, लेकिन कान की सुंदरता को हर कोई निहारता है। वजह है वो ज्वेलरी जो कान पर चचती है। Have a look.
आप कोई भी ड्रेस क्यों ना पहन लें, चाहे वो इंडियन हो या वेस्टर्न हो, इयररिंग्स एक ऐसी ज्वेलरी है जो किसी भी ड्रेस के साथ पहनना मैंडेटरी हो जाता है। लेकिन अगर आप इयररिंग्स की शॉपिंग करने निकल रहे हैं तो आपके पास क्या कुछ ऑप्शंस होंगे ये मैं आपको दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अलग-अलग तरह के इयररिंग्स हैं और ख़ास बात यह है कि ये जो इयररिंग्स हैं इनमें आपको बहुत ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि ज़्यादातर कलेक्शन आप ऐसा देखेंगे जो या तो मल्टी कलर होगा या फिर ऐसा होगा जो आप सभी ड्रेसेस के साथ पहन सकते हैं, यानी या तो वो गोल्डन वर्क होगा उसमें या फिर पर्ल सिल्वर वर्क होगा। इसमें बहुत सारा कलेक्शन है। ज़्यादा बड़े हैंगिंग्स अगर आप चाहते हैं तो वो भी हैं, चांद वाले भी हैं और छोटे-छोटे हैंगिंग्स भी हैं। पहले आपको मैं दिखाती हूँ हैंगिंग्स के ही झुमका स्टाइल, यानी छोटे-छोटे साइज़। आप देख सकते हैं कि ये जो तमाम इयररिंग्स हैं ये इनका सिल्वर लुक आता है और साथ ही साथ आप देखेंगे कि झुमका स्टाइल में यानी कि एथनिक ज्वेलरी यहाँ पर आपको दिखेगी, उसी तरह का यहाँ पर टच दिया गया है। इसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा सा साइज़ बड़ा हो तो आपके पास ये सारे ऑप्शंस होंगे, आप इस तरह की ज्वेलरी ऑप्ट कर सकते हैं। इसमें आपको पर्ल में भी डिज़ाइन मिलेगा और साथ ही साथ आपको एंटीक ज्वेलरी का टच भी यहाँ पर आपको देखने का मिलेगा। इसमें आपको बहुत सारे डिज़ाइंस मिलेंगे, जैसे कि एंटीक में ही आप देखेंगे कि यहाँ पर इस तरह से मोर का डिज़ाइन रखा गया है, यहाँ पर आपको इस तरह से आ, कुछ लोटस का डिज़ाइन, रोज़ का डिज़ाइन यहाँ पर आपको दिखेगा। बहुत सारे अलग-अलग डिज़ाइन आपको यहाँ दिख जाएंगे। लेकिन अब अगर आप कुछ बड़ा चाहते हैं, कुछ मल्टी कलर चाहते हैं तो उसका कलेक्शन देखिए कितना खूबसूरत है और ये सारे कलेक्शन आपको दिख रहे होंगे। इसमें आप देख सकते हैं कि जो बाले हैं उनका साइज़ बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं रखा है और नीचे ये देखिए अलग-अलग तरह से पर्ल में, और वो भी डिफरेंट डिफरेंट कलर के, अलग-अलग कलर्स के यहाँ पर आपको पर्ल में दिख जाएंगे। यहाँ पे छोटी से लटकन लगाई गई है। और इसके अलावा अगर आप कुछ हैवी ज्वेलरी पहनना चाहते हैं और ख़ास तौर पे ऐसी ज्वेलरी पहनना चाहते हैं जो पहनने के बाद आपको किसी और ज्वेलरी की ज़रूरत नहीं पड़े, तो आप इस तरह के चांद बाले देखिए कितने खूबसूरत हैं, अलग-अलग कलर्स में हैं और कॉम्बिनेशन ख़ास तौर पे ऐसा रखा गया है जो तुरंत अट्रैक्ट करता है। और इसी में आप देखिए कि थोड़े से बड़े साइज़ के यहाँ पर एक कॉम्बिनेशन रखा गया है और इस तरह से कुछ और चांद बाली भी यहाँ पर रखी गए हैं। अगर आप ये साइज़ नहीं पसंद करते या आपको ये साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा बड़ा लग रहा है तो आप इस तरह के चांद बाली ये देखिए ये आप कैरी कर सकते हैं, बहुत खूबसूरत लगते हैं और चांद बाली वैसे ही आजकल बहुत पसंद किए जा रहे हैं, इन है। इसमें आपको अलग-अलग कलर्स भी दिख जाएंगे। आपको ज़्यादातर जो कॉम्बिनेशन मिलेगा वो आपको ग्रीन और ब्लू से रिलेटेड मिलेगा। ख़ास बात यह है कि सभी मल्टी कलर हैं तो आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। आप कोई भी ड्रेस आप पहने उसके साथ ज़रूर ज़रूर अच्छा लगेगा। थोड़े से अगर बड़े हैंगिंग्स आप चाहते हैं तो आपको इस तरह के बड़े-बड़े हैंगिंग्स भी आप ऑप्ट कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह के जो ट्री जोन के हैंगिंग्स हैं ये बहुत पसंद किए जा रहे हैं। इसमें आपको अलग-अलग साइज़ मिल जाएंगे और अगेन आप थोड़ा सा राउंड अगर पसंद करते हैं या फिर आपका चेहरा उतना लंबा नहीं है तो इतने लंबे हैंगिंग्स को आप ऑप्ट करने के बजाय इस तरह के राउंड इयररिंग्स को ऑप्ट कर सकते हैं। यानी कि बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास हैं, बहुत सारे कलर्स आपके पास हैं, तो आप आसानी से अपने मनपसंद के कोई भी इयररिंग्स उसमें से चूज़ कर सकते हैं। मैं तो अब ये बहुत सारे इयररिंग्स हैं तो अब मैं ये शॉपिंग करने के लिए जाती हूँ। ख़ास बात यह है कि ये जो इनकी रेंज है ये 250 से स्टार्टिंग हो जाएगी और उसके बाद आपकी जो भी पॉकेट अलाउ करे, जो भी आपकी चॉइस हो, उसके अकॉर्डिंग आप इयररिंग्स चूज़ कर सकते हैं।
अब आज के तीसरे महा उपाय को जानने का वक्त आ गया है। ध्यान से सुनिए क्या है सवाल। क्या शनि की साढ़े साती से बहुत परेशान हैं? इसे दूर करने का उपाय भी जान लीजिए। अपने घर के मंदिर में एक डिबिया में सवा तीन रत्ती का नीलम सोमवार को रख दें और हाथ में 121 रुपए लेकर प्रार्थना करें। प्रार्थना करें कि ये शनिदेव आपके नाम के हैं। फिर शनिवार को इसमें सात अनाज रख दीजिए और झाड़ियां या चींटियों के बिल पर बिखेर दें और किसी ज़रूरतमंद को पैसे दान कर दें। शनिदेव से कष्ट निवारण की प्रार्थना करें। कई बार मैंने देखा है कि आपने भी नोटिस किया है, आपने भी देखा होगा, अक्सर लोग कान में कुछ भी डालकर उसकी सफाई करते रहते हैं किसी भी तरीके से। क्या ये सही है? आखिर कान की सफाई कैसे करनी चाहिए और क्यों करनी चाहिए, कब कब करनी चाहिए, इस पर पूरी जानकारी लीजिए।
कान की सफाई तब करानी होती है अगर कान में ब्लॉकेज हो जाए या कान में पेन हो रहा है और उसको देख के कोई बताए कि इतना डर्ट या गंद इकट्ठा हो गया है कि उसकी सफाई की ज़रूरत है। अगर एक बार ये प्रूव हो जाता है कि हाँ इस कान को सफाई की ज़रूरत है, तब फिर हमें आगे ये सोचना है कि किस तरह करना है। जहाँ तक इंडिविजुअल पेशेंट्स का सवाल है, उन्हें अपने आप करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आम तौर पे लोग जॉनसन ईयर बड वगैरह यूज़ करते हैं, जिसका आगे का सिरा इतना गोल और सॉफ्ट होता है कि वो गंद को निकालने की बजाय उसको और पीछे पीछे पुश करता जाता है और फिर वो सारा गंद पर्दे पे जाके जमा हो जाता है और फिर इवन प्रोफेशनल आदमी को निकालने में मुश्किल होती है। तो मेरी राय ये है कि अगर मरीज़ को लगता है कि कान के अंदर ज़्यादा इचिंग हो रही है या कोई ब्लॉकेज हो रहा है, सुनने में परेशानी है, तो उसको एक प्रोफेशनल नाक कान गले विभाग में जाके दिखाना चाहिए और उसके बाद प्रश्न उठता है कि किस तरह साफ़ किया जाता है। साफ़ करने के हमारे पास दो तीन तरीके हैं। सबसे पहला प्रिंसिपल ये है कि हमें अंडर विजन, मतलब कि बिल्कुल देखते हुए कि हम क्या निकाल रहे हैं, वो सफाई करनी होती है।
अब उसको निकालने के दो तीन तरीके हैं। मॉडर्न तरीके ये हैं कि या तो हम एक शार्प इंस्ट्रूमेंट्स जिसको हम एक प्रोब बोलते हैं उससे डायरेक्टली निकाल सकते हैं अंडर विजन, या हम उसमें पहले दवाई डलवा के उस जो भी वैक्स है या गंदगी है उसको सॉफ्ट करते हैं और उसके बाद सक्शन से नेगेटिव प्रेशर से उसको क्लीन कर देते हैं। मेन आइडिया ये है कि कान के पर्दे को या किसी और स्ट्रक्चर को कोई इंजरी ना हो। अपने आप साफ़ करने में या किसी अनप्रोफेशनल लोगों से साफ़ कराने में ख़तरा यही होता है कि अंडर विजन सफाई नहीं हो रही होती है, ब्लाइंडली सफाई हो रही होती है और इंजरी टू इम्पॉर्टेंट स्ट्रक्चर की खतरा रह, का ख़तरा रहता है। इसलिए मेरी सलाह तो यही है कि पहली बात तो थोड़ा सा वैक्स या थोड़ी सी गंदगी के बारे में घबराना नहीं चाहिए कि ये क्या हो गया। नंबर टू, अगर ज़रूरत पड़ती है तो किसी प्रोफेशनल के पास जाके एक बार सेफली और थरोली क्लीन कराना चाहिए।
कान पर बात तो होती ही रहेगी, लेकिन आज मैं आपके सिग्नेचर पर खास बात करना चाहती हूँ। किसी का सिग्नेचर कैसे उसकी ज़िंदगी से जुड़ा बड़ा राज खोलता है, आइए जानते हैं। जो लोग सिग्नेचर का पहला शब्द बड़ा लिखते हैं वो टैलेंट के धनी होते हैं। जैसे अगर आप सलमान खान का भी सिग्नेचर देखेंगे तो वो एस को ऐसे लिखते हैं। ऐसे ही जो लोग अपने सिग्नेचर का कोई भी अल्फ़ाबेट बड़ा लिखते हैं वो बहुत ही ज़्यादा टैलेंटेड होते हैं। ये हर किसी काम को नए ढंग से करते हैं। ऐसे लोग किसी भी काम को, इनका एक सेपरेट वे होता है करने का, और अपने काम में इनका कोई भी आ, मतलब ये बोल सकते हैं अपने काम को लेकर बड़े पक्के होते हैं। पहला शब्द बड़ा बनाने के बाद दूसरे शब्द छोटे और सुंदर दिखाई देते हो तो ये लोग धीरे धीरे किसी खास मुकाम पर पहुंच जाते हैं। जैसे अगर आप अमिताभ बच्चन जी का सिग्नेचर देखेंगे तो वो ए ऐसे बड़ा लिखते हैं और फिर अमिताभ में ये बिल्कुल क्लियर है, छोटे अक्षर हैं लेकिन क्लियर है, और फिर फिर बच्चन का बी बड़ा। तो जब पहला अल्फ़ाबेट बड़ा हुआ तो टैलेंट तो है ही, लेकिन जब बाकी के अल्फ़ाबेट छोटे और क्लियर होते हैं तो ऐसे लोग स्लो एंड ग्रेजुअली लाइफ में सभी मुकाम पर पहुंच जाते हैं। ऐसे लोगों को जीवन में सभी सुख सुविधाएं, सारे कंफर्ट्स जो हैं वो मिलते हैं। देखिए, जो लोग जल्दी जल्दी और अजीब सा सिग्नेचर करते हैं, जैसे जल्दी जल्दी कुछ ऐसे करके अजीब सा सिग्नेचर कर दिया, वो जीवन में कई प्रकार की परेशानियों का सामना करते हैं। ऐसे लोग सुखी जीवन नहीं जी पाते। हालांकि ऐसे लोगों में कामयाब होने की चाहत बहुत ज़्यादा होती है और इसके लिए ये मेहनत भी करते हैं। ये लोग किसी को धोखा भी दे सकते हैं, स्वभाव से चालाक होते हैं, इसी वजह से इन्हें कोई धोखा नहीं दे सकता। कुछ लोग सिग्नेचर तोड़ मरोड़ कर या टुकड़े टुकड़े या अलग अलग हिस्सों में करते हैं, जैसे कई बार लोग सिग्नेचर को ऐसे करते हैं कि शब्द छोटे-छोटे होते हैं और साफ नहीं होते हैं, आसानी से समझ में नहीं आते। अक्सर ऐसे लोग बहुत चालाक होते हैं। ये लोग अपने काम से जुड़े राज किसी से भी शेयर नहीं करते हैं। कभी-कभी ये लोग गलत रास्तों पर भी चल देते हैं और किसी को नुकसान भी पहुंचा सकते हैं। जो लोग सुंदर सिग्नेचर करते हैं, जैसे जो लोग बहुत ही सुंदर, क्लीन, ब्यूटीफुल सिग्नेचर करते हैं, ऐसे लोग क्रिएटिव होते हैं। इन्हें किसी भी काम को क्रिएटिविटी और परफेक्शन से करना पसंद होता है। ऐसे लोग किसी ना किसी काम में हुनरमंद ज़रूर होते हैं। इन लोगों में काम करने का तरीका दूसरों से एकदम अलग होता है। ऐसे सिग्नेचर वाले लोग पेंटर या कलाकार भी हो सकते हैं। कुछ लोग अपने सिग्नेचर के नीचे दो लाइन खींचते हैं, जैसे एक और दो लाइन खींचते हैं सिग्नेचर के लोग। ऐसे सिग्नेचर करने वाले लोग असुरक्षा, इनसिक्योरिटी की भावना से काम करते हैं। सफलता मिलेगी या नहीं, इस बात का शक इनमें हमेशा रहता है। पैसा खर्च करने में इन्हें काफ़ी बुरा महसूस होता है। ये लोग कंजूस भी होते हैं। जो लोग सिग्नेचर करते समय नाम का पहला अक्षर थोड़ा बड़ा और पूरा सरनेम लिखते हैं, वो टैलेंट के धनी होते हैं। जैसे अगर किसी ने सिग्नेचर किया और फिर नाम का पहला अक्षर थोड़ा छोटा लिखा, जैसे लिखा मधुर, बहुत बड़ा नहीं है, और फिर भाटिया, तो पूरा नाम अगर लिखा तो ये लोग टैलेंट के धनी होते हैं। ऐसे लोग जीवन में सभी सुख सुविधाएं प्राप्त करते हैं। ईश्वर में आस्था रखने वाले और धार्मिक काम करना इनका स्वभाव होता है। ऐसे लोगों की शादीशुदा जिंदगी भी सुखी रहती है। आज मैंने कुछ सिग्नेचर्स की बात की है। अगले किसी और कुछ दिनों बाद एपिसोड में फिर कुछ और सिग्नेचर्स की बात होगी। शो देखते रहिएगा। आप चौथे महा उपाय के लिए तैयार हो जाइए। सवाल ये है कि क्या आपकी किस्मत का ताला नहीं खुल रहा है? किसी दुकान में जाकर किसी भी शुक्रवार को कोई भी एक स्टील का ताला खरीद लाइए, लेकिन ताला खरीदते वक्त ना तो उसे ताले को आपको खोल के देखना है, ना ही दुकानदार को खोलने देना है। ताले को जांचने के लिए भी नहीं खोलना है। उसी तरह से डिब्बी में बंद का बंद ताला दुकान में खरीद लाएं। इस ताले को आप शुक्रवार की रात अपने सोने के कमरे में रख दें। शनिवार सुबह उठकर ताले को बिना खोले किसी मंदिर, गुरुद्वारे या किसी भी धार्मिक स्थान पर रख दें। जब भी कोई उस ताले को खोलेगा, आपकी किस्मत का ताला खुल जाएगा। बात करते हैं आज की स्पेशल एस्ट्रो टिप का।
एस्ट्रोलॉजी में देखिए कान जो है इसको मरकरी से रिलेटेड, बुध से भी रिलेटेड जाना जाता है। कान आपकी सुनने की शक्ति है, कम्युनिकेशन में काम आते हैं, जिसका कारक बुध ग्रह भी माना जाता है। कई बार कानों के ये यहाँ पर केतु का हिस्सा भी मानते हैं। तो बेसिकली अपने कानों को साफ रखना और इसमें हमेशा गोल्ड पहनने से आपका केतु मजबूत रहता है। जब आपका केतु मजबूत होता है तो आप किसी भी चीज़ की जो धारणा करते हैं उस लक्ष्य को पूरा कर पाते हैं। इसीलिए आपने देखा पहले के टाइम में मेल्स हो या फीमेल्स कान में सोने के गोल्ड के कुंडल पहनते थे। इसके अलावा कान में यहाँ पर जहाँ पर पियर्स कराते हैं यहाँ पर एक प्रेशर पॉइंट होता है। इस प्रेशर पॉइंट को छोटे बच्चों का रोज़ दबाना चाहिए और थोड़ा-थोड़ा खींचना चाहिए। इससे मेमोरी स्ट्रांग होती है। ऐसे करने पर आप एस्ट्रोलॉजिकली अपने कान में अगर डायमंड पहनते हैं तो ये बुध और शुक्र का मिलाव है। बेसिकली मरकरी और शुक्र को जब आप मिला देते हैं, ऐसा करने पर आपके जीवन में आपका काम धंधा, आपकी रोजमरी, आपकी जो डेली इनकम है वो कभी नहीं मरती। इसीलिए कान में तरह-तरह के आभूषण पहनने का चलन है। एंटरटेनमेंट की बात तो हम बाद में करेंगे, लेकिन अभी आपके फ्यूचर को सुधार लेते हैं। आपको अपनी राशि के हिसाब से इतनी छोटी सी और आसान टिप बताते हैं, उसको फॉलो करना है ताकि हर दिन आपका अच्छा और शुभ हो। तो सबसे पहले मेष राशि के बारे में जानते हैं, उन्हें कल क्या करना है। मेष राशि के लोग सुबह उठ के दुर्गा जी के भजन जरूर सुनें। लक साथ दे रहा है आपका 74%। वृश्चिक राशि वाले लोग घर वालों के साथ मंदिर जरूर जाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 78%। मिथुन राशि वाले लोग घर के मंदिर में फूल जरूर रखें। भाग साथ दे रहा है आपका 69%। कर्क राशि के लोग कबाड़ को अपने घर से बाहर निकालिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 58%। सिंह राशि के लोग घर के पौधों को पानी दीजिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 67%। कन्या राशि के लोग विष्णु जी की पूजा कीजिए आप। किस्मत साथ दे रही है आपका 69%। तुला राशि के लोग घर वालों के साथ बैठकर खाना खाएं। भाग्य साथ दे रहा है आपका 70%। वृश्चिक राशि के लोग लक्ष्मी जी की पूजा कीजिए। किस्मत साथ दे रही है आपका 78%। धनु राशि के लोग अपने पिता की सेवा कीजिए। लक सपोर्ट कर रहा है आपको 65%। मकर राशि के लोग चिड़ियों को बाजरा डालिए। भाग्य साथ दे रहा है आपका 73%। कुंभ राशि के लोग जरूरतमंदों को खाना खिलाइए। किस्मत साथ दे रही है आपका 71%। मीन राशि के लोग कल के दिन आप ब्लैक कलर के कपड़े या सॉक्स पहनना अवॉइड कीजिए। लक साथ दे रहा है आपका कल के दिन 57%।
फेसबुक पर संदीप गुप्ता ने हमारे साथ अपनी प्रॉब्लम शेयर की है। उनकी पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है, इलाज जानना चाहते हैं। संदीप, आप रोज सुबह उठ के गजेंद्र मोक्ष का पाठ सुना करें, ईस्ट की तरफ चेहरा कर कर। इसको 44 डेज कंटिन्यू कीजिए, हर तरीके की कॉम्प्लिकेशन धीरे धीरे सुलझने लगेगी। अब पांचवें महा उपाय के बारे में जान लेते हैं। क्या ऑफिस या कारोबार या फिर दुकान में धन वर्षा नहीं हो रही है? अपने घर, दुकान, फैक्ट्री, ऑफिस या शोरूम में एक फाउंटेन रखें या फिर एक आप छोटा सा एक्वेरियम रख सकते हैं जिसमें एक गोल्डन फिश और एक ब्लैक फिश हो, eight golden and one black ऐसे। इसे नॉर्थ या नॉर्थ ईस्ट की ओर रखें। अगर कोई मछली मर जाए उसे निकालकर नई मछली ला दें। थोड़ी मछलियाँ बड़ी होने लगे तो उन्हें तालाब में डाल दें। कल बात करेंगे बजरंग बली की, क्योंकि कल है मंगलवार। आज मैंने आपको कान पर ढेर सारी इन्फॉर्मेशन दी, कल आपको जॉब पर इंफॉर्मेशन दूंगी, आपकी लाइफ चेंजिंग उपाय आपको बताएंगे। इसलिए समय पर आइएगा, देर नहीं कीजिएगा, नहीं तो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिस हो जाएंगे। अब मुझे इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.